नमस्कार आप देख रहे हैं आपका अपना वीब नियूज चेनल प्रीम पावर हंटर करते हैं शुरुवात आज की प्रमुख खबरों से खबर मध्रदेश के जबलपुर से भारत तिब्बत मंच कारेकरताओं ने जलाया चीन का पुतला 20 अक्टूबर 1965 को चीन ने भारत के एक हिस्से पर अपना कबजा जमा कर भारत पैट पर घुस पेट की थी तब ही से भारत भर के लोग इसे काला दिवस की रूप में मनाते आ रहे हैं जबलपुर में प्रतिवर्षा अनुसार इस वर्ष भी भारत तिब्बत मंच के कारेकरताओं ने चीन का पुतला ज़ला कर अपना विरूद दर्ज किया साथी लोगों को यह संदेश दिया कि वे दिपावली के इस्तिवहार को पूर्णतोह स्वदेशी ढंग से मनाए चाइना के बने किसी भी उतपाज जैसे जोलर दिये या सजावटी सामनों का उप्योग ना करे ताकि चीन के व्यापार को बढ़ावा ना मिले और स्वदेशी व्यापार को एक नई दिशा दी जातकी बचाएंगे देश को पचाएंगे बचाएंगे भारत मता कि जै बंदे माकरम करने के लिए हुए हैं फट्टे आपा और काला देवस्तु रूप में यह दिन मनाया जा रहा है कि चीन में जो हमारी भारत की भूमी पर कप्जा किया हुआ है तो उसके लिए हम लोग आज यहां पर काला देवस्तु रहा है और चीनी समान कोई भी यूज नहीं करेंगे जो हमारे भारती गाओं के गरीब हैं बात दिन महनत करके जो दिया चोटे चोटे बनाते हैं और अपना पूंजी उस्तु आज हम लोग यहां पर एग भारत फेएं ब्लजी आज हमारे चाएं चीन अव शियोय और जीनी समान है हम लोग उसका बिरोध करते चीनं का बिरोध आज हर जिले में हर जिले में सभी लोग भारत इबस अईयोग मंच के द्वारा हर जिले में आज 20 अक्टूबर को हम लोगे काला दिवस की रूप में मना रहे हैं और हमारे साथ में हमारे सभी बेहने हैं और हमारे जिले से आई हुए हैं, सभी लोगी घर निकटे हुए हैं, और आज हम लोग इसके भाइस्टार कर रहे हैं, और चीन का पुतला देयन कर रहे हैं, मेरे नम मायर सिंग, अद्याक्षू. जिलाद देक्चू जबलपूर जिलाद से, और मैं चीन के बिरोध में, चाइना के जो भी आईटम जाला रहे हैं, जो भी आईटम चाइना से बनी हुए हैं, उनका सभी बिरोध में आज हम लोग ने कुतला देन किया, और ये भारत का जो एक छोटा से टुपड़ा है, जो च राजिस्थान से आये 6.6 लाग की समेग जबलपूर में पकड़ाई, जबलपूर के स्टेफ की टीम ने दो समेग तसकरों को गिरफतार करने में सफलता हासिल की, स्टेफ की टीम ने मुख्य रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म नमबर 6 के बाहर, मुख्वीर की सूचना पर इसमेग तसकरों को रेलवे स्टेशन से गिरफतार किया, पूश्टाच में आरोपियों ने बताया की, वह राजिस्थान के रहने वाले हैं और अपना नाम अमित्तंवर और वीरंतंवर बताया है स्टेफ ने आरोपियों की कबजे से करीब 65 ग्राम इसमेग बरामत की, पुलिस के मुताबिक, जब्त की गई समेग की अंतराश्ट्री की मतलग भग 6,5 लाख रुपे बताई जा रही है वहीं स्टेफ की टीम ने आरोपियों की विरुथे NDPC Act के विबिन धाराओं की तहत प्रकरण दर्ज कर लिया है बहरहाल स्टेफ दोनों आरोपियों से इसमेग की तसकरी की संबंध में सगन पूछताज कर रही है जबलपुर में मादक पद्धरतों की तसकरी से जुड़े आने लोगों के संबंध में भी पूछताज जारी है स्टेफ ने बताई कि पूछताज के बाद आरोपियों से और भी खुला से उने की आशंका चताई जाती है जबलपुर से सुप्रेम पावर हंटर न्यूस ब्यूरो की रिपोर्ट